माध्यमिक शिक्षा विभाग में अगस्त में थे अठहत्तर हजार पद खाली, अब रिक्त पदों की संख्या बढ़कर के हुई एक लाख नौ हजार। रीट मेंस परीक्षा में पद बढ़कर होंगे पैंसठ हजार। सीएम गहलोत करेंगे जनवरी बजट में बड़ी घोषणा। नमस्कार, आप देख रहे हैं Anil classes और मैं आपके लिए लेकर के आया हूं रीट मेंस परीक्षा 2023 से संबंधित बहुत ही बड़ी अपडेट कि रीट मेंस में पद बढ़ने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम पूरी बात करने वाले हैं कि किस तरह से पदों का ये जो रिक्त पद है उसका गणित है और किस तरह से पद बढ़ने की आपकी संभावना है और जो बजट जारी होने वाला है, चुनावी बजट होगा इस साल का, उसमें किस तरह से मुख्यमंत्री जी है वह आपके पद बढ़ाने की घोषणा करने वाले हैं। सारी बात इस वीडियो में करेंगे। इससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक बेल आइकन नहीं दबाया तो ज़रूर दबा दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ ज़रूर ज्वाइन कर लें। हर खबर आप पर आपको सबसे पहले वहाँ मिलती है। तो रीट मेंस परीक्षा के अंदर पैंसठ हजार पद आपके होने वाले हैं। जो अड़तालीस हजार पदों की भर्ती चल रही है उसके पद बढ़ करके पैंसठ हजार होने वाले हैं जनवरी के अंदर। कब भाई? फरवरी में परीक्षा है और जनवरी के अंदर बजट घोषित करेंगे सीएम गहलोत, जो चुनावी बजट होगा, यानी अगली साल चुनाव होने वाले हैं 2023 के अंत में दिसंबर में, और ये उसका चुनाव से पहले का अंतिम बजट है। यहाँ आप देखिए माध्यमिक शिक्षा विभाग अगस्त में अठहत्तर हजार पद खाली थे, अब रिक्त पदों की संख्या हुई एक लाख नौ हजार। इतने पद कैसे बढ़ गए भाई? तीस हजार पद एक साथ ही, तो इसलिए बढ़ गए हैं क्योंकि जो ये उच्च प्राथमिक से स्कूलें उच्च माध्यमिक में क्रमोन्नत की गई थी उन सभी में नए पद सर्जित कर दिए गए हैं और उसकी वजह से तीस पैंतीस हजार पद आपके और बढ़ गए हैं। यहाँ आप देख रहे हैं ये है खाली पदों का गणित, जो अगस्त में माध्यमिक शिक्षा विभाग में जारी कुल तीन लाख चार हजार छः सौ उनसाठ बताई गई थी, उसमें खाली पदों की संख्या अठहत्तर हजार पाँच सौ बावन थी। अब दिसंबर में जारी रिपोर्ट में ये तीन लाख छत्तीस हजार दो सौ सत्तर बताए गए हैं, यानी यहाँ पर लगभग बत्तीस हजार पदों में बढ़ोतरी हो चुकी है, ठीक है ना। और अब खाली पदों की संख्या एक लाख नौ हजार चार सौ बासठ है। इस तरह से यहाँ खाली पदों की संख्या चार महीने में तीस हजार और बढ़ गई है। यानी इसके अलावा इसमें प्रारंभिक शिक्षा के खाली पद शामिल भी नहीं है। यहाँ जो प्रारंभिक शिक्षा के खाली पद है जिस पर अड़तालीस हजार की भर्ती प्रक्रिया चल रही है, ये पद इसमें शामिल नहीं है। एक लाख नौ हजार तो केवल माध्यमिक शिक्षा में ही खाली है भाई, ठीक है। और प्रारंभिक शिक्षा में खाली उस पर अड़तालीस हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया चल रही है। और आपको पता होगा कि डीपीसी का प्रोग्राम भी चल रहा है। डीपीसी यानी प्रमोशन होने वाला है तृतीय श्रेणी अध्यापकों का सेकंड ग्रेड में और सेकंड ग्रेड का फर्स्ट ग्रेड में, तो उसकी वजह से भी बहुत सारे पद है वह खाली होने वाले हैं प्रारंभिक शिक्षा विभाग में। और उसकी वजह से जो ये भर्ती प्रक्रिया चल रही है, आपको पता ही होगा, ये रीट मुख्य जो परीक्षा है वह इस सरकार की अंतिम परीक्षा है। इसके बाद सरकार चेंज होगी, हो सकता है यही सरकार वापस रिपीट हो जाए यदि आप सभी सपोर्ट करेंगे तो, या हो सकता है नई सरकार भी बन जाए तो जो भी बनेगी, लेकिन इस सरकार के कार्यकाल की अंतिम भर्ती है, इसलिए जनवरी के अंदर जो बजट होगा इसके अंदर मुख्यमंत्री जी पद बढ़ाने वाले हैं। लगभग आपके सत्रह हजार पद है वो बढ़ेंगे और अब भर्ती है वो पैंसठ हजार पदों पर होगी। ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर है। तो तैयारी के अंदर अपना पूरा फोकस रखें और रीट मुख्य परीक्षा है उसमें पद हंड्रेड परसेंटेज बढ़ने वाले हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कौन कौन से पद खाली है, तो यहाँ आप देखेंगे कि अध्यापक के सोलह हज़ार नौ सौ तीस पद कौन सी भाई माध्यमिक शिक्षा में खाली है, तो इतने पदों की डीपीसी होगी। तो सीधी सी बात है कि ये सोलह हज़ार नौ सौ तीस पद है वो डीपीसी की वजह से भरे जाएंगे माध्यमिक शिक्षा के, तो प्रारंभिक में खाली हो जाएंगे और प्रारंभिक में इनको जोड़ करके ये भर्ती प्रक्रिया करवाई जाएगी। तो सोलह हज़ार नौ सौ तीस यानी लगभग सत्रह हज़ार पद आपके बढ़ने की संभावना है। ठीक है, तो ये था सारा इस मामले में रीट मुख्य परीक्षा से संबंधित जानकारी। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा जो 82 नंबर वाले और 89 नंबर वाले हैं उनकी समस्या आ रही है, वो कह रहे हैं कि सर 82 वाले कह रहे हैं कि सर हमारे तो आदेश भी आ गया लेकिन हम फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, तो उसकी समस्या का भी समाधान एक दो दिन में हो जाएगा, आप धैर्य बना करके रखें। और 89 वालों का अभी तक आदेश जारी नहीं हुआ है, वो भी हो जाएगा। अखबार में न्यूज़ जरूर आई है लेकिन अभी तक आदेश जारी नहीं किया है, उम्मीद है जल्दी ही वो आदेश भी हो जाएगा। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, रीट की तैयारी करते रहें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।